दोस्तों, इस समय World affairs से जुड़ी एक काफी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जिसने वर्ल्ड पॉलिटिक्स में हलचल पैदा कर दी है। ये खबर भारत, आर्मेनिया और ईरान से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर भारत ने एक्सेस दिया है आर्मेनिया को और ये डेवलपमेंट तुर्की, पाकिस्तान और अज़रबैजान के लिए एक बहुत बड़ा झटका होने वाला है, क्योंकि भारत द्वारा दिए गए इस एक्सेस की वजह से भारी मात्रा में हथियारों से लेकर सामान की सप्लाई इस रास्ते के थ्रू की जाएगी। वहीं पर वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इसका क्या बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है, इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, जिससे हमारी डेली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दरअसल दोस्तों, साल 2021 में यानी कि आज से दो साल पहले आर्मेनिया ने भारत से चाबहार पोर्ट के एक्सेस को लेकर बातचीत शुरू की थी। वहीं इस साल नवंबर में इसको लेकर काफी पॉजिटिव साइन देखने को मिला। वहीं पर अब जाकर भारत ने फाइनली आर्मेनिया को अपने चाबहार पोर्ट का एक्सेस दे दिया है। अब दोस्तों, भारत द्वारा उठाया गया ये कदम कैसे वेस्ट एशिया की पॉलिटिक्स को हमेशा के लिए बदल कर रख देगा, चलिए इसके बारे में समझते हैं। सबसे पहले आप आर्मीनियन मीडिया की तरफ से पब्लिश किए गए आर्टिकल और ट्वीट को देख सकते हैं। दोस्तों, आर्मीनियन मीडिया की तरफ से ट्वीट करके बताया गया है कि India to help Armenia overcome its landlocked challenges by easing access to Chabahar port, giving Armenia direct access to Indian Ocean. दरअसल दोस्तों, आर्मेनिया के लिए एक सबसे बड़ी परेशानी यह है कि आर्मेनिया एक लैंडलॉक्ड कंट्री है। लैंडलॉक्ड का मतलब होता है कि जब किसी देश के पास समुद्र नहीं होता और चारों तरफ से दूसरे देशों से घिरा हुआ होता है, उसको कहते हैं लैंडलॉक्ड कंट्री। और आर्मेनिया भी ऐसा ही एक देश है, जिसकी वजह से आर्मेनिया को अपने सामान को दूसरे देश में भेजने में और दूसरे देशों के सामान को अपने देश में मंगाने के लिए काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं कई तरह की परमिशन भी दूसरे देशों से आर्मेनिया को लेनी पड़ती है। साथ ही जिन देशों से आर्मेनिया का विवाद है वह देश आर्मेनिया को एक्सेस नहीं देते, जैसे कि पाकिस्तान और भारत के साथ भी होता है। जब भारत को अपने सामान को डायरेक्ट अफगानिस्तान में पहुंचाना होता है तो भारत पाकिस्तान से परमिशन लेता है और कई बार पाकिस्तान जो परमिशन नहीं देता तो भारत को एक लॉन्ग रूट अपनाते हुए ईरान के थ्रू अपने सामान को अफगानिस्तान में भेजना पड़ता है। वहीं पर सेम इसी तरह की परेशानी का सामना करना पड़ रहा है आर्मेनिया को। हालांकि कम से कम समुद्र है भारत के पास, जिसकी मदद से भारत भले ही लॉन्ग रूट से अपने सामान को दूसरे देशों में भेज सकता है, लेकिन आर्मेनिया के साथ ऐसी कोई भी सुविधा मौजूद नहीं है। यही कारण है कि आर्मेनिया के लिए ये एक ऐतिहासिक पल है कि जब उसके लिए भारत ने डायरेक्ट एक्सेस अपने चाबहार पोर्ट को दिया है। इंडियन ओशियन में किसी भी सामान वगैरह को भेजना और वापस अपने देश में मंगाने के लिए इंडियन ओशियन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि दुनिया भर का ऑलमोस्ट सारा ट्रेड यहीं से होकर गुजरता है। वहीं पर दोस्तों, भारत द्वारा लिए गए इस फैसले से कई देशों को मिर्ची लगने वाली है, जिसमें सबसे पहले नाम आता है अज़रबैजान का, जिसके साथ आर्मेनिया का विवाद भी चल रहा है। अज़रबैजान लगातार आर्मेनिया की जमीन पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है और इसके लिए बाकायदा वह युद्ध भी लड़ चुका है।
वहीं भारत द्वारा लिए गए इस फैसले का इंपैक्ट ये होगा कि बाकी देश जो आर्मेनिया को सपोर्ट करना चाहते हैं, वह भी चाबहार पोर्ट के थ्रू सामान को और हथियारों को आर्मेनिया तक पहुँचा सकते हैं। हमने देखा है कि जब भारत ने आर्मेनिया की सपोर्ट के लिए हथियारों की सप्लाई शुरू की तो उसके तुरंत बाद फ्रांस ने भी ऐसा ही किया। यही वजह है कि यह डेवलपमेंट अजरबैजान के लिए एक काफी बड़ा झटका साबित होगा। वहीं आर्मेनिया और अजरबैजान की लड़ाई में तुर्की भी खुलकर अजरबैजान का सपोर्ट कर रहा है। वहीं तुर्की के अलावा पाकिस्तान भी मुस्लिम देश होने के नाते अजरबैजान का सपोर्ट कर रहा है। दोस्तों, ऐसे में इन तीनों मुस्लिम देशों का एक एक्सेस बना हुआ है जो कि आर्मेनिया के ऊपर दबाव बनाते हैं और अजरबैजान को हथियारों की सप्लाई और कूटनीतिक सपोर्ट देते हैं। ऐसे में इन तीनों देशों को काउंटर करने के लिए भारत आर्मेनिया और ग्रीस का इस्तेमाल कर रहा है, जिससे इन तीनों देशों के एक्सेस को काउंटर किया जाए। भारत की मौजूदगी आर्मेनिया के थ्रू उस एरिया में इसीलिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। वहीं पर दोस्तों, जहाँ एक और अजरबैजान की सपोर्ट में दुनिया के काफी सारे देश खड़े हुए हैं, चाहे उसमें भारत का दोस्त इसराइल ही क्यों ना हो, इसराइल भी काफी सारे हथियार और ड्रोन वगैरह अजरबैजान को सप्लाई करता है। वहीं आर्मेनिया की सपोर्ट के लिए कोई भी देश खड़ा नहीं हुआ, एकमात्र देश भारत ही उसके सपोर्ट के लिए खड़ा हुआ। वहीं अब जाकर फ्रांस थोड़े बहुत हथियारों की सपोर्ट आर्मेनिया को दे रहा है। भारत लगातार आर्मेनिया में अपनी पकड़ को मजबूत कर रहा है। ऐसे में भारत द्वारा लिया गया यह डिसीजन भारत और आर्मेनिया की मजबूत होते रिश्तों को साफ तौर पर दर्शाता है। वहीं पर दोस्तों, भारत को भी आर्मेनिया को सपोर्ट करने से काफी सारे प्रॉफिट हैं, जिसमें सबसे पहले तो भारत आर्मेनिया के थ्रू अजरबैजान, तुर्की और पाकिस्तान के एक्सेस को तो काउंटर कर ही रहा है, साथ ही भारी मात्रा में आर्मेनिया भारतीय हथियारों को खरीद रहा है, जिससे भारतीय हथियारों की युद्ध क्षेत्र में एक तरह से टेस्टिंग हो रही है। दूसरी ओर भारतीय हथियारों की बिक्री भी काफी ज्यादा हो रही है, जिससे भारत को काफी अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। इसके अलावा डिफेंस मार्केट में भारत की छवि भी इंप्रूव हो रही है और काफी सारे देश भारतीय हथियारों की तरफ खींचे चले आ रहे हैं, क्योंकि भारतीय हथियार ऑलरेडी युद्ध क्षेत्र में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। दोस्तों, इसके अलावा आर्मेनिया को चाबहार पोर्ट का एक्सेस देने से भी भारत को इकोनॉमिकली काफी बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि कोई भी जहाज भारत के पोर्ट वगैरह पर आता है तो भारत को कस्टम का पैसा भी मिलेगा। वहीं इसके अलावा हाल ही में भी भारत ने एंटी ड्रोन सिस्टम आर्मेनिया को देकर ड्रोनों से लड़ने की कैपेबिलिटी आर्मेनिया को उपलब्ध करवाई है। इसके अलावा एक सौ पचपन एम एम हावित्जर भी भारत ने अभी हाल ही में आर्मेनिया को भेजा है। साफ है दोस्तों, इस समय भारत खुलकर आर्मेनिया का सपोर्ट कर रहा है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, लेकिन मेरा आपसे एक सवाल है कि भारत जिस तरह से लगातार ब्रह्मोस और अत्याधुनिक हथियारों की सप्लाई दुनिया भर के देशों को कर रहा है, क्या भारत को भी अपने अत्याधुनिक हथियार जिसमें ब्रह्मोस में जैसी मिसाइल शामिल है, क्या भारत को यह आर्मेनिया को इस्तेमाल करने के लिए देनी चाहिए या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।